दोस्तों, आज के video में freelancing के बारे में जानेंगे। freelancing क्या होती है, क्या ये जॉब का प्रकार है, क्या ये वर्क फ्रॉम होम जॉब है, कैसे करना है, सब कुछ आपको आज पता चल जाएगा। देखिए, शुरू करने से पहले इतना जान लीजिए कि freelancing एक प्रकार की जॉब ही है, लेकिन ये आपके मन मुताबिक चलती है। freelancing जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि भाई ऐसा काम जिसमें आप फ्री हैं, आपकी फ्रीडम आपके पास है। देखिए, वैसे पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हैं। कुछ लोग व्यापार करते हैं, कुछ लोग आ, अपना जॉब करते हैं, ऐसे बहुत सारे अलग अलग तरीके हैं। लेकिन freelancing एक ऐसा बहुत ही बढ़िया तरीका अभी अभी हाल ही में पेंडेमिक पीरियड से हम लोग उभरे हैं, जब हमने देखा कि काफ़ी सारे लोग घर पे रहकर काम कर रहे थे, यानी कि वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, अपने घर पर काम करते थे और टाइम लिमिट सेट था। कुछ लोगों को ऐसा था कि आपको इस समय के इस समय से इस समय ही काम करना, और कुछ लोगों को ये भी था कि आपको बस दिन के आठ घंटे देने, आप कभी भी वो काम कर सकते हो। तो ये एक प्रकार की freelancing कही जा सकती है, लेकिन यहाँ पर आप बात दें कि आपको डेली काम करना ही है, आप बंधे हुए हैं। जब freelancing की बात आती है तो यहाँ पर आप सिंपली एक प्रोजेक्ट उठाते हैं, एक महीने के अंदर वो काम करके आपको देना होता है, या दो दिन के अंदर काम करके देना होता है, तीन दिन के। freelancing में ये जॉब्स अलग अलग प्रकार के प्रोजेक्ट हो सकते हैं, ये आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं, जिनके बारे में आगे बताऊंगा। मान के चलिए आपको एक स्किल आती है, सीधा सिंपल अगर उदाहरण दूं तो मैं अपने स्किल के बलबूते पर किसी को कुछ काम करके दे रहा हूं, उसके एवज में मुझे कुछ पैसे मिल रहे हैं। जैसे मान के चलिए मुझे स्किल आती है, मुझे प्रोग्रामिंग आती है किसी सॉफ्टवेयर को बनाने की या किसी एप्लीकेशन को बनाने की। अभी क्या होता है कि किसी कंपनी को एक सॉफ्टवेयर चाहिए तो उन्होंने एक सिंपल ऐड डाल दिया एक प्लेटफॉर्म पर कि भाई मुझे ऐप कंप्लीट करके चाहिए, बनाकर चाहिए, और मुझे वो काम आता है। तो मैं मुझे जैसे ही वो ऐड दिखा, मैंने उनसे बात करी कि हाँ मैं बना सकता हूँ, पैसे डिसाइड हुए इतने इतने रुपये होंगे, ठीक है, कितने समय में दिया जाएगा। उनकी एक्सपेक्टेशन है पंद्रह दिन, मैंने बोला नहीं मैं बीस दिन में कर दूंगा, वो थोड़ी बहुत नेगोशिएशन हो गया। अभी मैंने उनका एक काम अपने हाथ में ले लिया, अब मुझे तय किए हुए समय पर उन्हें वो कंप्लीट करके काम देना है, मैं कंप्लीट कर दूंगा, पंद्रह बीस दिन में मैंने बनाकर उन्हें दे दिया, पैसे मुझे मिल गए, अब मैं फ्री हो गया वापस। लेकिन ये काम जो मैंने बीस दिन में किया है उसमें भी मैं बाध्य नहीं था कि मुझे सैटरडे संडे काम करना है या बाकी दिन काम करना है। मैं जब चाहूँ वो काम अपना उठा सकता हूँ, रात के दो बजे उठकर भी मैं काम कर सकता हूँ, दिन में अगर नहीं करना चाहूँ तो नहीं भी कर सकता हूँ। बस मुझे जो समय दिया गया है कि बीस दिन में काम कंप्लीट करना है, मैं उतने समय में काम कंप्लीट करके उन्हें दे दूँगा, पैसे लूँगा और उसके बाद हमारा खत्म। फिर अगर अगला काम उनके पास आता है और उन्हें लगता है कि मेरा काम उनके लिए सेटिस्फैक्ट्री था, तो वो मुझे अगली बार भी अप्रोच कर सकते हैं, तब भी मैं अपनी फ्रीनेस के हिसाब से उनसे वो काम लूँगा। ये freelancing हो जाती है। ऐसे ही अगर आप में भी कोई स्किल है कि भाई आप वीडियो एडिटिंग जानते हैं, या फिर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग जानते हैं, आप डिजिटल मार्केटिंग कर सकते हैं, या आप वेब डेवलप कर सकते हैं, या एसईओ का काम आपको आता है कि भाई म्यूज़िक और ऑडियो का काम आपको आता है कि आप म्यूज़िक और ऑडियो बना सकते हैं, video बना सकते हैं, या फिर डेटा एंट्री का काम कर सकते हैं। डेटा एंट्री काफ़ी ज़्यादा वर्क फ्रॉम होम या freelancing के काम में आता है, क्योंकि ज़्यादातर इस चीज़ के लिए बहुत कम स्किल की ज़रूरत होती है। तो ये अगर ये काम कर सकते हैं, मान के चलिए आपको कंप्यूटर पे एम एस एक्सेल का अच्छा खासा नॉलेज है और आपको टाइपिंग भी आती है, टाइपिंग स्पीड भी आपकी काफ़ी अच्छी है। अब आप freelancing सर्च कर रहे हैं, जो मैं प्लेटफॉर्म आगे बताने वाला हूँ उन पर आप सर्च कर रहे हैं और आपको दिखा कि हाँ यहाँ पर डेटा एंट्री का काम है, आपने वो काम अपने हाथ में लिया, आपने उनसे बात करी कि हाँ इतने इतने पैसे हो जाएंगे, उनका ऑफर जो था उसके हिसाब से आपने भी तय कर लिया इतने दिनों में देंगे। अब आपको सिर्फ डेटा एंट्री करनी है, आप डेटा एंट्री करके उनको समय पर देते हैं, पैसे आपको मिल जाते हैं, बात ख़त्म हो जाती है। उसके बाद अगर उन्हें सेटिस्फैक्टरी रिजल्ट मिलते हैं तो हो सकता है अगला कोई टेंडर उनके पास आए तो वो भी आपको दे दें और आप freelancing करके उन्हें दे दें। तो freelancing आप समझ रहे हैं कि जहाँ पर ऑलरेडी डिमांड है, उन्हें कोई चाहिए ऐसा स्किलफुल पर्सन जो कि ये काम कर सके, आप उन्हें उतने समय के लिए वो चीज़ दे रहे हैं। अब एक कंपनी के अंदर एक ही काम बार बार नहीं आता, सिर्फ एक ही बार आया तो उसके लिए किसी बंदे को हायर करना उनके लिए भी मुश्किल है। उसको हायर करेंगे तो कितने समय तक खींच सकते हैं ना उसकी जॉब को, क्योंकि वो सिर्फ एक समय के लिए ही काम करे, उसके बाद ना कंपनी को उसकी ज़रूरत है ना ही उस बंदे को वो काम करना है। तो यहाँ पर ये अटैचमेंट अच्छा खासा मिल जाता है और आप freelancing के थ्रू कमा भी सकते हैं। जिनको सिर्फ एक समय के लिए काम है, पर्टिकुलर समय के लिए वो काम आप करके दे सकते हैं। या तो कंपनी के पास ये ऑप्शन होता है कि वो किसी एजेंसी में जाए जो वही काम कर रही है, लेकिन वहाँ पर जो रेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हाई होते हैं, रिजल्ट मिलने के चांसेस कम होते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो कंपनियाँ जब वो काम उतना भी इंपॉर्टेंट नहीं है या कह सकते हो कि आ, उतना उन्हें लग रहा है कि इतने पैसे उस पर नहीं फेंकने चाहिए, नहीं खर्च करने चाहिए, तो फिर वो ऐसे फ्रीलांसर्स को ढूंढ रही होती है। फ्रीलांसर्स में आपको एक चीज़ तो पता चली कि कमाने का अच्छा खासा ज़रिया है। आप यहाँ पर अपने स्किल के मुताबिक चीज़ें ढूंढ सकते हो, जॉब्स ढूंढ सकते हो, काम कर सकते हो और अलग हो सकते हो। लेकिन आपको बता दूँ, ये सीखने का भी बहुत अच्छा ज़रिया है। सीखने का कैसे? मान के चलिए मैं एक वीडियो एडिटर हूँ, मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ, मान के चलिए, तो मुझे बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स अलग अलग आएंगे कि भाई मुझे एफ सी पी आता है, यानी फाइनल कट प्रो आता है, या फिर मुझे प्रीमियर प्रो आता है, या फिर मुझे दाविंची आता है, या फिर मुझे मान के चलिए फिल्मोरा आता है। मैं इनके, या फिर मोबाइल पे एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन हो गई मेरे पास कोई, उनसे मैं करता हूँ, वी एन एडिटर हो गया, या फिर जो भी है काइन मास्टर हो गया, इन सबसे मैं एडिटिंग कर लेता हूँ, मुझे आता है, लेकिन उस लेवल का नहीं आता है कि मुझे मैं एक वीडियो एडिटर कहलाऊँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं Freelancer पर थोड़ी बहुत जॉब देखूँगा, जिनको एक मतलब कम लेवल की एडिटिंग चाहिए वो उनसे मैं जॉब लूँगा, मैं काम करूँगा, काम करके उन्हें दूंगा, थोड़े बहुत उनके उनकी तरफ से फीडबैक मुझे मिलेंगे, मैं और ज़्यादा काम करने की कोशिश करूँगा। ऐसे में धीरे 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 मेरी प्रैक्टिस जो है वो बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, और एक समय यही प्रैक्टिस से मैं एक अच्छा एडिटर बन सकूँगा। तो ये है फ्रीलांसर्स की मतलब दो प्रकार के फ़ायदे कि आप एक पैसा कमा सकते हैं, शुरुआती दौर में कोशिश करें, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोजेक्ट लीजिए और सीखिए, सीख कर आप काफ़ी अच्छी अपनी स्किल को बढ़ा सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं। अब बात आती है कि freelancing का जॉब मिलेगा कहाँ से। तो देखिए, freelancing का जॉब आपको बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि आप इंडीड पर सर्च कर सकते हैं। इंडीड पर वैसे ज़्यादातर आपको फुल टाइम या पार्ट टाइम जॉब्स मिलते हैं, नौकरी पर भी सेम चीज़ मिलेगी आपको। आप लिंक्डइन की प्रोफाइल अपनी बना सकते हैं। लिंक्डइन की प्रोफाइल को अगर बनाते हैं और उसे अपडेटेड रखते हैं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको freelancing jobs मिले। लिंक्डइन की प्रोफाइल पे आप सिंपल लिख दीजिए कि आप वीडियो एडिटिंग लर्न कर रहे हैं या फिर वीडियो एडिटर हैं, तो बहुत सारे लोगों से जब आप कनेक्शन बनाते हैं तो अट्रैक्ट करता है कि भाई आप ये काम कर सकते हैं। वहाँ से आपको बहुत सारे ऑफर आ सकते हैं कि हाँ आप कर सकते हैं क्या, तो कर दीजिए हमारे लिए। तो लिंक्डइन पर प्रोफाइल मेंटेन कीजिए। आप एक सिंपल एप्लीकेशन है Freelancer या Freelancer डॉट कॉम पर भी आप जा सकते हैं, वहाँ से आपको ऑप्शन मिलेंगे। सारी लिंक्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आपको ईजी पड़ेगा। Freelancer डॉट कॉम या Freelancer एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन में, जहाँ पर बहुत सारे freelancing के ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। कंटेंट राइटिंग जिसमें बहुत ज़्यादा प्रचलन में है आजकल, कंटेंट राइटिंग में बहुत सारे लोग अपने हाथ आजमाते हैं और बहुत सारे लोग अपनी स्किल को बहुत आगे तक भी लेकर के चले जाते हैं। इसके अलावा आप गुरु डॉट कॉम पर जा सकते हैं, आप Fiverr पर जा सकते हैं। Fiverr के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा freelancing opportunities मिलती हैं, जहां पर आप अपने स्किल को, स्किल को बढ़ा सकते हैं और पैसे भी कमा सकते हैं। लेकिन freelancing करने से पहले कुछ ज़रूरी जानकारियाँ आपको ध्यान में रखनी है। क्या है ये चीज़? पहली बात, अगर आप टेक्नोलॉजी से संबंधित या आज के समय में freelancing करना चाह रहे हो तो ज़्यादातर जॉब जो हैं वो कंप्यूटर बेस्ड होते हैं। तो यहाँ पर आपके पास या तो एक कंप्यूटर हो या लैपटॉप हो जिसकी एबिलिटी उस लायक हो कि वो काम कर सके। अब आपने वीडियो एडिटिंग का काम अगर हाथ में लिया तो आपको पता होना चाहिए कि आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में वो काम हो पाएगा या नहीं, क्या उस लेवल का एक कंप्यूटर है, वो चीज़ आपको ज़रूर रखनी है। दूसरी चीज़, इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी खासी रखनी होगी, क्योंकि जो भी प्रोजेक्ट आपको दिया जाएगा उसका रॉ मटेरियल आप तक पहुंचाया जाए तो आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको वो चीज़ अपलोड भी करनी होगी ड्राइव के थ्रू या जिस भी माध्यम से करनी होगी। लेकिन आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा हो, उसमें काफ़ी सारा डेटा हो और वो आप शेयरिंग कर सकें, ये आपको ध्यान में रखना है, वरना कंपनी अपने तरफ से जितना कर सकती है वो तो करेगी, लेकिन आपके पास से दिक्कत हो सकती है। तीसरी चीज़ कि आपके पास एक बढ़िया सी ईमेल आईडी हो, आपकी खुद की एक ईमेल आईडी हो जिस पे कम्युनिकेशन हो सके, जिस पर फीडबैक का आदान प्रदान हो सके, जिस पे चीज़ों का आदान प्रदान हो सके, जिस पे रॉ मटेरियल आपको पहुंचाया जा सके और जिसके थ्रू आप उन्हें अप, अपना फाइनल प्रोडक्ट दे सकें, ये आपके पास होना चाहिए। और चौथी चीज़, अकाउंट आपके पास होना चाहिए किसी भी बैंक का जिसकी डिटेल्स, और नेशनलाइज्ड बैंक है तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि लोकल बैंक जो होते हैं उनकी सभी जगह पर थोड़ी सी व्यवस्था में गड़बड़ी हो जाती है, इसलिए नेशनलाइज्ड बैंक में अकाउंट रखिए और इस अकाउंट को अपडेट कीजिए, जिस भी कंपनी के साथ आप काम कर रहे हैं उनके साथ अपडेट कीजिए। मेरे तरफ से यही सजेशन रहेगा कि नेशनलाइज्ड बैंक में अकाउंट रखिए और उसके डिटेल्स अगर आप भेजते हैं या फिर किसी वॉलेट वगैरह का डिटेल्स आप भेजते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है आपके लिए, थोड़ी सिक्योरिटी भी बढ़ जाती है, वॉलेट में पैसे आप ले सकते हैं। तो ये है दोस्तों freelancing की सारी जानकारी। मैंने कोशिश करी है आपको समझाने की कैसे आप यहाँ पर सीख भी सकते हैं, पैसे भी कमा सकते हैं और क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।